जब वो लोग पढ़ भी रहे होते हैं और उसके साथ साथ तो कोई ना कोई जॉब कर रहे होते हैं और आपको बाद में सेटिस्पेक्शन हो कि मैंने जवाब कॉन्फिडेंटली दिया बड़ा अच्छा दिया है मुझे सकून है कि मैंने जवाब दिये इन चीजों का पता आपको उस वकद चलता है जस वकद आप अपने प्रोफेशनल लाइफ में आते हैं शुरू शुरू में आपको बहुत क्रिटेसिजम भी बरदाश्ट करना पड़ता है लोग आपको बहुत सीरियस नहीं ले रहे होते हैं तो हम क्या चाह रहे थे पलट कर जवाब नहीं देना फौरी तोर पर जवाब देना है अच्छा बेटा आज का जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि जो हमारा आज का सेशन है बहुत कीमती है हमेशा की तरह क्योंकि ड्रेस पर सक्सेस की बात की जाए क्योंकि इन्शाला आप लोग जल्दी से प्रोफेशनल होने वाले हो और कुछ बच्चे तो अभी से प्रोफेशनल हो जाते हैं जब वो लोग पढ़ भी रहे होते हैं और उसके साथ साथ तो कोई ना कोई जॉब कर रहे होते हैं कुछ ना कुछ काम कर रहे होते हैं सीख रहे होते हैं, सिखा रहे होते हैं बड़ी बच्चियां क्या मैंने अपने बच्च्पन में मुझे याद है जब तुम लोग की एजसे थी मैं तो मैं खुद भी पढ़ती थी आप स्टूडेंट होते हैं चलो आपको माफी मिल जाती है कि आप स्टूडेंट हैं तो आप पॉकिट मनी के लिए साथ अर्न करें और उसका तरह से ग्रूम्ड नहीं होते ग्रूम्ड होने के लिए बड़ा जरूरी होता है कि उन चीजों को एक्सपीरियंस करना जैसे जैसे आप चीजों को एक्सपीरियंस करते जाते हैं मसाइल को समझते जाते हैं बरदाज करते जाते हैं आप ज्यादा पॉलिश होते जाते हैं आप सीखते जाते हैं सम्टाइम्स ऐसे होता है ना कि हम किसी ने सड़नली हमसे कोई सवाल किया आप लोगों की एज की अगर बात की जाए और आपने एमोशनलों के उसका जवाब दे दिया आपको घुसा भी आया लेकिन आपने आगे से मूँ फट करके जवाब नहीं दिया आप स्ट्रेट फॉवर्ट नहीं हुए आप बोल्ड नहीं हुए क्यूं क्यूंकि इस एज में कॉंपिडेंस लेवल इतना ज्यादा नहीं होता तो क्या हुआ कि जब किसी ने आप से कोई बात की और आपने लिहास मुलाइजे में जवाब दिया बाद में आकर उससे में आप सोचने लगते कि मैं इस बात का जवाब ये भी दे सकती थी तो क्या हुआ कि अब आप दुबारा कॉल करके या सामने जाके उसको यह तो नहीं कहेंगे, मैं पहले यह कह सकती थी, लेकिंगे मैंने कहा नहीं, तो मैंने इसका यह जवाब देना है। ऐसे तो नहीं नहीं होगा, लेकिन क्या होगा कि future के लिए एक experience हो जाएगा, कि आइंदा कभी कोई आप से कोई बात करेगा, तो आपने बड़ा सोच समझ कर जवाब देना है, एक दम से आपने कुछ बोलना नहीं है, भला ही वो आपने लिहाज में बोला हो, जाता है कि आपकी समझदारी का लेवल कितना है, आपके अंदर confidence लेवल कितना है, आप चीजों को किस तरह समझते हैं और किस तरह जवाब देते हैं, इन चीजों का पता आपको उस वकद चलता है, जिस वकद आप अपने professional life में आते हैं, आप सीख तो चुके होते हैं, लेक आपकी personality कैसे बनती है, शुरू शुरू में आपको बहुत criticism भी बरदाश करना पड़ता है, लोग आपको बहुत serious नहीं ले रहे होते हैं, तो हम क्या चाह रहे थे, हम चाह रहे थे कि ताली मुमकिन के हवाले से इस initiative को थोड़ा कामयाब इसना बनाया जाए, कि जिस वकद अपने initial stages में हो, तो वो वक्त ही ना phase करना पड़े आपको, आपको ऐसी नौबत ही ना आए, कि हाई कोई मुझे serious नहीं ले रहा, तो serious लेने के लिए पिर हमें personality को serious बनाना है, उसके उपर काम उसी सूरत में हो सकता है, जब आप पढ़ाई के दुरान में इस तरह की classes लें, ऐसी speeches लें, ऐसी trainings लें, तो आपकी personality क्या होती है, आपको वो चीजें experience नहीं करनी पड़ती, जो दूसरे ने experience किया होता है, वालेकुमसलाम, दूसरे ने जो experience किया होता है, वो आपको सिखा देता है, मैंने ये experience किया हुए, कि मैं पलट कर जवाब दूँगी, और बाद में satisfy नहीं हूँगी, और बाद में पच्छता हूँगी, मैं तो सिच्चा जवाब दे सकती थी, ठीक है, तो क्या हुआ कि मैंने आपको पहली train कर दिया, कि आप से professional life में, अगर कोई बात करता है, तो फट करके जवाब नहीं देना, तो आपने क्या सीखा मेरे इस experience से, कि हमेश मैं straightforward नहीं था, मैं bold नहीं था, एक बहुत अच्छे हमारी trainer है, वो एक speech दे रहे थे और उनकी speech में मुझे एक इतनी अच्छी बात लगी, इतनी common बात थी, लेकिन होता ही है कि हम उसको address करने में थोड़े late हो जाते हैं, हम इन चीजों को commonly, बड़ा popular है, हम face कर रहे होते हैं उन्होंने एक बात कही कि लोग कहते हैं, मैं गलत बात बरदाश नहीं करता, सोशल मीडिया पर बहुत वाइरल हुई थी, राइट, तो बेवकूफ गलत बात ही तो बरदाश करनी होती है, यह उनका मुझे ये फिकरा बड़ा अच्छा लगा, कि आप कैसे कह देते हैं, मैं गलत बात बरदाश नहीं करता, तो क्या हुआ, मुझे इनकी बात बड़ी अच्छी लगी, और मैंने ये नोट किया, कि सम्टाइम्स हम सैटिस्वाइ नहीं होते जवाब दे कर, वो इस दूरत में कि हमने नया नया कदम रखा होता है, प्रोफेशनल लाइफ में, और हमें स सिखाया अभी दा, कि आपने प्रोफेशनल लाइफ में कदम रखना है, आपकी परस्नालिटी प्रोफेशनल बनेगी, लेकिन वो सिर्फ देखने में नहीं बनती, चीजों को बरदाश करने से, सीखने से बनती है, तो कभी कोई आपसे प्रोफेशनल लाइफ में कुई सवा है कि इसका जवाब जो मैं देने जा रही हूँ, आया ये प्रोफेशनल लिजम की इंतहा को पार तो नहीं कर रहा, क्या ये बत्तमीजी के जुम्रे में तो नहीं आएगा, क्या जो बात मैं इसे करने जा रही हूँ, उसको ये समझ कर कुछ नतीजे पर पहुंचेंगे, कु आपकी इसे लिज a you love ourery, बनता है परस्पनालिटी से लेक कर रहे होते हैं अच्छा पहले मेरा बड़ा दिल किया था कि मैं ग्रुप में आप सब को कहती कि सब बचे जो है ना पेर आफ शूज लेकर आए अपने साथ मैं चाहती थी वह चीज एक्सपीरियंस करा हूं लेकिन क्या ज़रूरत है उस चीज का आप आप अपने कॉले जेटे हो तो जैसे यह पांप着 भिझा सबंते हो या इसे इस वर्क मेरा औन हो गया है आपका कॉंफिडों की बाइं जरी हो इता जब आपने कांपर बैंने होसी यह चोंडा两 चाल रहे होती है को बने साफञे चापल और और बहुत फॉर्मल फील होती है और जिस वकत आपने पंप शूज और पैने होते हैं कोट शूज उस वकत आपकी बड़ी प्रोफेशनल फील होती है तो हमने आज इसके उपर बात करनी है कि शूज जो है उसकी connectivity आपके dress के साथ और situation के साथ कैसे होगी दूसरा हमने जो topic इसके साथ करना है वो है walk कैसे हमने professional करनी है जिससे पता चले कि आप कोई नए नहीं है अपने काम में आप बड़े experienced हैं आपने बड़ा सीखा है आपने बड़ा बरदाश किया है वो कहते हैं आपके inner जो होता है वो आपके outside पे आ जाता है आपकी personality वैसी हो जाती है जैसे आप अंदर के इंसान होते हैं आपने कभी देखा है कि किसी इंसान को देखते साथ हम कहते हैं कि कितनी quoiit शकसियत है कितनी cool है कितनी applying कितनी aggressive लगती है personality से लगता है बड़ी-बड़ी aggressive personality है कहते हैं और हमारा जोभी देनियत होती है जो तबीयत होती हुँ मारे चेरे पर आजाती है चेरे पर क्या मैं कहूंगी पूरी पस्नालिटी पर आपके आ जाती है तो आप लोगों को ने बड़ा जो है ना अपना जहन पर आपकी वाक कॉंफिडेंट होनी चाहिए आपने जूतों का सेलेक्शन एप्राप्रियेट करना है अन्य प्राप्रियेट क्या होता है उसके बारे में हम आगे चलके पढ़ेंगे और इसके उपर हम बात करेंगे आपने किसी चीव को अचीव करना से चीज को किसी मकसद को अचीव करना इसके लिए आपने एक चीज एक्सपिरियेंश की होगी Teachers की walk different होगी Police inspector की walk different होगी Doctors की walk different होगी काम्याब लोगों की in short walk different होगी नाकाम और बुझे हुए लोगों की walk different होगी यह चलने का अंदाज है जो बता देता है कि इंसान कितना काम्याब है कभी कासम अली शाथ साब को चलते हुए देखा है उनकी walk में कितना confidence level है वो कैसे आया है काम्याबी से आया है मेनत से आया है कुछ सीखा है कुछ बरदाश की है कुछ अचीव की है उसके बाद वो walk कितनी confident होई है आपने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो रस्ते में पड़े होते हैं कोने कनारे पे उनको कभी चलते देखा है तूटे हुए लोग बिखरे हुए लोग नाकाम लोग मैं कौन होती हूँ किसी का ये तायून करने वाली के वो नाकाम है हो सकता है वो बड़ा काम्याब हो कर तूटा हो यू नेवर नो लेकिन आपको अगले की चार धाल से सब समझ में आ जाता है लड़कियों की लेंगविज में बात करते हैं दुलहन की वाक डिफरेंट होती है लेंगा पहना होता है और क्या उसने शूज डिफरेंट किसम के कैरी किये होते है कॉलिज गर्ल जो बहुत जादा पैशनेट है अपने करियर को लेके बहुत करियर औरिएंट है उसकी चार डिफरेंट होती है इस चीज को तुम लोग फील करो बेमार की वाक और होती है बेमारी में आप किस तरह चल रहे होते है तो ये सारी चीजें हमारी वाक में आ जाती है तो अगर आप अपने आपको कामयाब करना चाहते हैं अपने खौबों को अचीव करना चाहते है तो उसके लिए यहाँ पर चलने की बात नहीं हो रही वाक यॉर वाक ये बात नहीं हो रही कि चलो चल के दिखाओ अगर कामयाब होने है खाली चलना क्या चलना है वो तो बेकार है चलना है काम करने के लिए चलना है मेनत करने के लिए चलना है बरदाश करने के लिए मुझे आप लोगो को पता होगा कि मैं एक आरजे हूँ और मेरे प्रोग्राम में different किसम के journalist आते हैं, मैंने series start की थी journalist की तो बहुत बड़े-बड़े journalist के मैंने interviews किये तो मुझे सुहेल बढ़ाईच साब का आप लोगों को पता होगा शायद तो वो बड़े एक अच्छे journalist है, senior journalist है उन्होंने मुझे कहा कि देखो जो मैंने उन्होंसे अपने दिल को हलका किया, मैंने उन्होंने कहा कि लोग मुझे कह कर जाते हैं कि वो मेरी मदद करेंगे मुझे support करेंगे, लेकिन मेरी career में को मुझे support कर नहीं रहा तो उन्होंने मुझे कहा कि देखो जो हुनर होता है ना, जो talent होता है जिस तरह एक पानी है वो दिवार की एक दड़ाड में से अपने लिए रिस्ता निकाल लेता है तो टैलेंट वो चीज है कि तुम्हें मुआके मिलें या नहीं मिलेंगे लेकिन एक वक्त आएगा कि तुम्हें किसी ने साथ नहीं दिया तुम आज उस जगहां पर मौझूद हो जिस पर तुम खुद को फखर महसूस करा रही हो तो उन्होंने का कि इसी तरह जो टैलेंट और मेनत होती है न वो अपना रास्ता खुद तलाज कर लेता है उसको बस एक कट मिल जाए किसी दिवार की दड़ार की तरह तो आपको किसी और की सपोर्ट की ज़रुती मेनत कॉंस्टेंट ली करते रहें दूसरी बात उन्होंने में जो बहुत अच्छी की अलफास थोड़े हाश थे उन्होंने कहा कि रस्ते में हर भॉंकने वाले को आप पथर नहीं मार सकते क्यों लॉजिक समझो पथर मारने के लिए खड़े हो जो कि तुम पथर ही मारते रोगे और लोग भॉंकते रहेंगे आप हटाते रोगे आपके रस्ते में जितने भी डॉग्स आ रहें आप पथर मारने खड़े हो जोगे तो क्या होगा कि मंजल तो निकल गई गड़ी जि पकड़ो, बैठो, चलो, बड़ो आगे, ये है वॉक, इसकी वॉक की बात करें, हम इस चलने फिरने की चाल की बात नहीं करें, हमारी वॉक सुक्सेस्वल होनी चाहिए, जो इनिशियेटिव लेने जा रहे हैं, उसके बारे में क्लेर हो जाए, डी मोटिवेट नहीं होना, मेरे वाइस टेस्ट के उपना मेरा ओके हो गया, दूसरी क्योंके मेरी मीडिया मास कमिनिकेशन स्टेडीज थी, तो जब मैं वहाँ पर अपना इंटेव्यू देकर आई, और डीरेक्टर से में पास होके, जब प्रोड्यूसर तक पहुंची, तो प्रोड्यूसर ने मुझे बढ़ा डीमोटिवेट किया, he said तुम कुछ डिफरेंट करो, ये जो रोज चिटचैट होती है बैटके इवेंट्स की कवरिज कर लिए, इससे तुम कुछ नहीं बनोगी, कुछ अच्छा कर सकती हो करो, नहीं तो अभी ना करके चली जाओ, क्योंके लाइन लगी विये पी पॉजिटियव लेना चाहिए और इसको करके दिखाना चाहिए, मैंने आकर जो है न अगले दिन अपनी सीरीज चेंच करवा दी, मैंने का, आप मैं अवेंट्स की कवरिज करनेंगे क्योंके ञाओंगी का, मैंने अगले दन सोचा, मैंने अपने आपने सोच्छे से बात यह और मैंने उने का जी मैंने सोचा है मैं एंकर्ज जर्नलिस्ट के इंटर्व्यूस करूँ तो यह वस्लाइक असान काम है हैं असान काम समझावें एंकर्ज जर्नलिस्ट को प्रोज करना वो तो बड़े-बड़े अदारों को नहीं हाथ में आते तो आप ये कैसे सोच सकती हैं कि आप ये इतना बड़ा काम कर सकती हैं फजूल किसम की बात ना करें वो करें जो आप कर सकती हैं तो मैंने उसकी तरफ देखा भी नहीं और मैंने बड़े अराम से जो मेरे दूसरे वहाँ पर बैठे हुए थे जिनको फॉर्म फिल करके दे रह मुझे थोड़ा टाइम दे मैं इंशाला इस सीरिस को कंटीनियू करूंगी मुझे याद है मेरा सबसे पहला जो एंकर था वो था मुबश्यर हाश्मी और और उसके बाद मैंने बुलाए जमील सुखेरा को विन ही और एक्स्प्रेस नियूस और क्या होता गया कि सीरिस चलती गई बच्चों सीरिस चलती गई मैंने हाद जर्नलिस से सिर्फ इतना कहना होता था जाने के बाद कि आपको मेरे साथ कम्यूनिकेट करके कैसा लगा आप जिए प्लीज आप इतना सा काम कर दें कि जब मेरा इंटेविव आएगा तो उसको पने पेश पर पोस्ट कर दें मैंने उस वकत क्या सोचा मैंने जब आपने पेश पर पोस्ट करेंगे तो बहुत सारे और एंकर्स जरनलिस की नजर से मेरी प्रोग्राम और मैं गुजरूं इंटर्वियूस किये बड़े इच्छे अंदाज से बड़ी सेक्योरिटी के साथ बड़ा नाम कमाया और यहां से जो है ना मेरी जर्निलिस्स की फील्ड स्टार्ट हुई थी चुकि आप लोग को पता है मैं खाली जर्निलिस्स तो हूनी मेरा फैशन करियर भी है और वो दोनो टीवी में मेरी जॉब हुई थी कोई अप्रोच नहीं थी 92 न्यूस चैनल पर मेरी जॉब हुई तो वहां पर जो हमारे कुलीग से 90 उसके दुनिया टीवी के उन्होंने मुझे कॉल करके का यहां विकैंसी जोपन होगी अप्लाइ करो अल्ला भला करे देखो आपको आपके वाड्रोब वगेरा का सिस्टम मना देते हैं पीछे आपको डिपार्टमेंट को हेट करना पड़ेगा पर सिस्टम अभी लगाने वाला है यहां से जर्नी स्टार्ट हुई अपने आप पर बिलीव करने से अगर मैं सोचती रहती कोई मुझे सपोर्ट नहीं कर रहा मैं रोत उसके साथ जुबान दराजी करने की जरूरत नहीं है आप समस्दों त छली ही नहीं सकता वह आपके लिए बना इनी यह वह दोस्ती नहीं है जो आपको मोटिवेट करें तो फिर आपने क्या करना है आपने ऐसा और इसा किनारा कशी करने है ठीक है जना आप How shoes make walk ये बड़े मज़े की बात है वेटा compatibility of shoes with dresses वे हम इसकी बात करेंगे हमारे हाँ होता क्या है कि हम जब भी कोई dress carry करते हैं तो specific उसके साथ हमने shoes type कर दी भी है किस तरह हाँ? आप लोग सबसे पहले तो हम compatibility of shoes with dress को start करने से पहले एक चोटी सी activity करते है हर एक की life में ना बड़ा मज़े मज़े का scene होता है shoes को लेकर सोच रहा है कुछ सोच रहा है मेरे साथ shoes को लेकर जो एक हुआ मसला कुछ अच्छा हो सकता है कुछ बुरा हो सकता है तो चलो मैं आपको अपना से बताती हूँ मेरे साथ क्या हो उसके बाद पर मैं आपके ओपर चोड़ते हूँ कुछ अच्छा कुछ बुरा shoes से related हो तो वो activity याद करनी है लिखनी है और फिर मुझे बतानी है कि क्या funny हो और क्या bad हुआ मेरा it was like fun or something like bad day it was actually a bad day for me actually जब हम थे आपकी एज के तो मेरे अंदर वो confidence level नहीं था to be very frank इस एज में होता ही नहीं है वो तो जब आप कमाना शुरू करते हैं तो फिर आपके आपके confidence आता है कि मैं कुछ कर सकता हूँ वो और ही बात होती है तो हम शॉपिंग करने खुद नहीं जाते थे हमारी मदर हमारी शॉपिंग करती थी और पता नहीं उनको क्या हुआ कि मैंने उनसे कहा कि मेरे जो शूज है वो टूट गए मुझे शूज चाहिए तो मेरी अम्मी ने मुझे का अच्छा ठीक है चली गए और जाके बाटा से को रंगीन से शूज उठाकर ले आए आज भी उन शूज का कलर मुझे याद है ग्रीन बड़ा पॉपी ग्रीन नहीं होता वो था और उसके पर टर्कोई इस ब्लू कलर का एम्ब्रॉइड यूई भी और मेरी माँ को वो खुबसूरत लगा अच्छा यूनिफॉर्म होता था गौर्मेंट कॉलेज में लेकिन शूज आप कुछ भी पहन सकते हैं तो नोटको पता नहीं क्या बनी है नोटने जाके वो शूज ले लिए वो बड़े एक्सपेंसिफ शूज और उसका कलर इतना पॉपी और माँ वो ठाकर ले आई अच्छा मैंने नहीं देखा क्या लाई मैंने शुकर किया ले आई और मैं आराम से अपना हॉंबग चॉंबग करके सो गई सुबा जब मैं उठी और मैंने कॉले जाना था तो मैंने देखा तो मेरे शूज अजीब लीले पीले रंके मैंने का हाई हाई ये क्या हो गया मैं कहीं मैं कैसे पहन हूंग तो वो जा चुकी वी थी तो मैंने का कि चोलो आज पहन जाती हूं देखती हूं क्या होगा जैसे ही मैं वो पैनकर अपनी वैन पर बैठी तो सबसे पहला टैक मेरी सहेली ने मुझे क्या यह क्या है अभी मैंने पाउ उपर रखे और सारी वैन ने हसना शिरू कर दिया यहां से मेरा confidence level zero हो गया कि यह तो मैं कार्टून मन के जा रही हूँ मुझे आज समझ में आती है मैं शुरू से कितनी sensitive थी ना इन चीजों को लेकर मैं गई अपने college और तुम लोगे कीन करोगे मैंने जिन्दगे में कोई class bank नहीं की थी मैंने उस दिन सारी classes bank की मैं cross sitting poster में सारा दिन government college के garden में बैठी रही सिर्फ इसलिए कि आते जाते मेरी सहेलिया मेरे जूतों को देख रही थी इतनी मैं परिशान हो या घर आके फिर मैं रोई मैं आप तो मेरे तमाशा बना दिया सबने मेरे इतना मजाग उड़ा है मैंने ये shoes नहीं पहनने बार हर फिर उस दिन मेरा फौरी दौर पर मेरे फादर ने ये मसला हल किया और black color के shoes आए और मैंने का ये मैंने नहीं पहनने अब वो जाहरे college गई थी तो इतने गंदे हो चुके थे कि वो आप normally नहीं return होते फिर वो मैंने का अच्छा मैं घर में पहनूँगी लेकिन मैं पहन कर नहीं जाओंगी फिर भी मुझे ताने मिले के एड़ी तू नवाबजादी के कारिज तू है एड़े मेंगे shoes पा के पिरेंगी anyways तो ये मेरे life का shoes से related जो एना और भी कापी ऐसे रहे हैं बट ये मेरा जो एना बड़ा memorable day था जो मुझे सारी जिन्दगी जूतों के वाले से याद था अभी किसी को कुछ ना कुछ अपना या किसी और का याद होगा तो उसको थरा ज़रा write down करें और मुझे बताएं किस किस के साथ क्या क्या बीती है अच्छा compatibility of shoes with dress जैसे हम coat shoes पहनते हैं उसके साथ हमने compatible कर दिया है कि अगर हमने paint पहनी होगी तो हम उसके साथ पहनेंगे या कोई आपने flary dress पहना होगा तो उसके साथ आप पहन सकते हैं चोटी-चोटी tips हैं जो मैं आपको बताऊंगी और इसके लावा जो भी western dressing आपकी होती है उसमें jeans के लावा जो आपके dress coat और dress paint होती है उसके साथ आप coat shoes carry कर सकते हैं compatibility बहुत ज़रूरी होती है अगर आप चाहते हैं कि आपकी overall look बड़ी successful लगे बड़ी appropriate लगे बड़ी professional और according to the situation और according to the dress आपके shoes हो तो फिर आपने इन चीजों को ज़रूर follow करना है importance of situational attire ठीक है ये अच्छा ये मेरा हाले है हमारी हो गई है थोड़ी सी sports normally देखो अब कुछ specific shoes हैं जिसको आप sports dresses और track shoes के साथ ही पहनते हैं ठीक है तो ये हमारे जिसना sports के dresses होते हैं इसके साथ आपके tennis shoes जो होते है tennis shoes आपको पता होगा school में नॉमरी बहुत ज़ादा हम ये आप लोगे पीटी होती होगी कुछ इससा कि आप लोगे होती है ना वहाँ पे तो इस तरह की activities में इस तरह के shoes जो है ना वह आपके restricted है कि आपने पहनने अच्छा इसी तरह ये जो tennis shoes और ये आपने लेशब shoes देखे होंगे ladies के पुलिस और आपकी जो nurses होती है ना उनके shoes उस तरह के होते हैं क्यों होते हैं कभी अगर उन्होंने तेज से चलना है उनके पाउं थके नहीं उनको किसी किसम का कोई प्रॉब्लम ना हो वह भागम भाग अपने कामशाम कर सके इन बचारों के अपने मसायल होते होंगे जब आप सारा दिन बंद जूते पहन के बैठे रहेंगे तो नॉमली होता ना स्कूल कॉलज में ऐसे होता था कि जब आप धर आके अपने सौक्स होता थे तो आपके पाउं ऐसे हुए होते थे हैं और कुछ लोगों को तो स्वेटिंग का बड़ा इस्यू होता है पाउं में स्वेटिंग बड़ी जादा हो जाती है उसके भी काफी हल होते है वो भी आपके पाउं में स्वेटिंग कामो तो यह आपने बड़ा देखना होते हैं यह मैं कुछ टिपस आपको बताऊंगी आप लोगों जब शूज लेने के लिए जाना है तो किन किन चीजों का खयाल रखना है सिचुएशनल ड्रेसिंग की हम बात करें उसमें आप कोठ शूज देखें जिस तरह ने ड्रेस अपका है पूरा यह बेस्टर ड्रेसिंग में आ जाता है तो कोठ शूज इस तरह के ड्रेसिस के साथ पड़े अच्छे लगते है अगर आप चाहते हैं कि अगर आपने लगने के साथ एक अच्छे और कवर्ड जिसम के साथ मूफ करें उसके लिए मैं कहती हूं कि अगर अगर आपने वेस्टें ड्रेसिंग में चाने तो आप पैंट के साथ खास तो आप पे लॉंग कोट पेने अगर तो आपने शलवार कमीज पहनी वी है उसके ओपर आपने लिए अगर करें तो क्या हुआ कि आप यहां से थोड़े से शेपी है तो आपको उसको कवर करना है तो उसके पी आप लॉंग कोट ही करी तो जादा बेतर है और दूसर आप यह देखे इन्होंने क्या किया है कि जिस कलर का कोट है उस कलर की पैंट है इससे डिस्ट्रेक्श आप जादा हाइट लगते हैं तो यह कोशिच करनी चाहिए कि आप जो जूते पहन रहे हैं उसकी नौयत देखे किया वो जूते इस ड्रेस के साथ अच्छे लगेंगे ठीक है जनाब तो विद वेस्टर ड्रेस आपने कोडशू स्केहरी करना है खुसा देखो चुईदार तो नहीं पहन सकते यह आप अपने कॉलेज यूनिवर्स्टी में तो नहीं पहन सकते आप अपने ऑफिशल अटायर में यह खुसे कहरी नहीं कर सकते क्योंकि यह बड़ा फॉर्मल सी चीज है बट यह पार्टी शाटी के लिए ही ठीक है इसको कॉलेज में यह प्रोफेशन के बाद रिवाइवल हो रहा था आपके फैशन ट्रेंड का तो आपने कोशिश करना है कि अपने सोशल इवेंट्स में इस तरह की चीजे कैरी करें तो विद चूरीदार और पजामा या फिर पट्याला शरवाद इस तरह की चीजों के साथ आप यह पहनेंगे जनाब यह आ और स्कूल कॉलेज युनिवर्स्टी में तो आपको पते है इतना ओपन सारा महौल होता है कि आपके पाउं गंदे होने का खच्चा होता है आपकी एडियां डामेज हो रही होती है तो आपको कोशिश क्या करनी है कि प्रोफेशनल दिखना है तो आप बंद जूते कॉलेज युनिवर्स्टी स्कूल्स वगरा में पहने तभी आप देखो युनिफॉर्म के साथ हमेशा बंद जूते रिस्टिक कर दिये जाते हैं तो यह आपने जो है यह भी फिटेट पजामा पटे आला शलवार्स इस तरह की चीज़ें जो आप सोचल इवेंट पे पहनेंगे आपका बड़ा कोई ट्राउजर शिर्ट है जो बड़ा फॉर्मल है जो बड़ा आपका पाटी वेर है आए मस से पाटी वेर के साथ आप यह चीज़ें सकते हैं इस तरह की हीज उनके साथ सूट करती हैं अब चुईदार पजामा के साथ यह पहनेंगे तो बड़ी ओर नहीं लग रही पिर वहीं बाता आजाती जब हम किसी को करतें ना आप तुमारी जूते बड़े इच्छे लग रहे तो इसका मत मतुदब गह कि भर थे कि जूते बहुत अच्छे लग रहे लेकिन आप पूरे अच्छे नहीं लग रहे क्यूंकिवी नेंकी लिझे नोट फो इंड में आपको बताऊंगी कि आपने इस्ट्रैपी शूज किस कलर पैलेट में पहने अगर प्रोफेशनल इंवार्मेंट में पहनने है तो अभी कलर्स नहीं आपने देखता हैं मैंने आपको सिर्फ यह बताया है कि यह आप सोशल एवेंट्स पहन सकते हैं सोशल इवेंट्स पे स्ट्रैपी शूज लाइक इस कांड़ सेंडल्स यू केंड कैरी विचलवार कमीज विद ट्राउजर शेर्ट तो यह आपके सोशल इवेंट्स के लिए बढ़ा अच्छा है लेकिन फिर मैंने बता दी कि शलवार कमीज और ट्राउजर शेर्ट के साथ अ विज बहुत बढ़ स्टैख़ लोग अब ढम बहुत बहुत बंख द्राउजर शेर्ट कमीज लगीं जिसतर अशिल यह वेंट्क उब अध्यवेंट्रो को यह इंड् बंद जूतों में आपके पास 2-3 options इस तरह हैं कि कुछ पीछे से strappy हो जाएं, कुछ pumps हो जाएं, कुछ heels हो जाएं, लेकिन होंगे वो coat shoes, pump shoes. Color palette देख ले, ये color बहुत इसका professional है, मैं इसके इलावा और बहुत सारे colors आपको आगे दिखाऊंगी, जो आप देखकर कहेंगे, कि अच्छा हाँ, वाके बहुत ये, तो कमाल है, ये, इसके साथ suitable है. ये colors देख ले, winter, summer के लिए, आपने जब भी अपने professional environment के लिए, जूते सेलेक्ट करने हैं ना, तो फिर आपने उस वकत ये कोशिश करनी हैं, कि आपके जो जूते हैं, वो इस तरह के होंगे, कि उसका color इस तरह का होगा. और इस तरह के color के जो जूते हैं, वो उस सूरत में पहने जाते हैं, जब आपका dress भी plain होगा. यहाँ पर कुछ बच्चों को मैं आज खास appreciate करूँगी, मुझे एक तो आपने, जो dressing की हुई है, आप लीज मैं चाहूंगी कि आप इदर आओ, और अभी एक और बच्ची जो आई थी, यहाँ पर, आप थी, I guess, आपको मैंने dress का का था था न, उठो, आओ ज़रा, मैं सब को एक example देना चाहा रही हूँ. इतनी सारी बच्ची आं कमरे के अंदर आई हैं, ठीक है, बहुत सारी बच्ची आं दाखिल हुई हैं कमरे में, बट हुआ क्या, इन दोनों पर मेरी नज़र एक दम से रुकी है, क्यों, शायद मेरा इस चीज़ के पर फोकस बहुत ज़्यादा रहता है, कि आपकी ड्रेसिंग कैसी, आपकी ड्रेसिंग कैसी, आप इन दोनों ने, देखो, मेरे लास्ट सेशन को बहुत सीरियस लिया है, माशाला, अब इनकी देखो, यहाँ पर इनकी ड्रेसिंग दोनों के बिल्कुल प्लेन है, उसके ओपर इनोंने जिसता नहां सही एक कवर किया है, यह बहुत अच्छा लग रहे हैं, तो हर चीज़ को इतना सीरियस ले लेना चाहिए, और मुझे अच्छा लग रहे हैं, कि आप सबने अपनी वाद्रोब में चेंजिस करने शुरू कर दी हैं, तो जनाब, यह वाले कलर्स हैं, जो आपने न्यूट्रल कलर्स की पैलेट में आते हैं, इसको आपने विंटर समर में डिफरेंट कर लीजएगा, जो लाइट के लिज़ के शूज हैं, इतने आपको मज़े के विंटर्स में नहीं लगते हैं, जितने समर्स में लगते हैं, तो वाइट केरी करना बड़ा मुश्किल है, लेकिन विद आड अच्छे तो लगते हैं ना, तो कोशिश करनी चीए कि लेदर में ले लिए जाएं, क्योंकि वो बड़े अच्छे होते हैं, लेदर में आप उसको क्लीन अच्छे से कर सकते हैं, तो जनाब ये मेरे जो है ना, यहाँ पर खतम होती है, ये प्रिजेंटिशन हमारी यहाँ पर खतम हो जाती है, और अब कुछ टिप्स हैं मेरे पास, जो मैं आपको बताऊंगी, कि जब शूज लेने के लिए जाना है, उसका वक्त क्या होना चाहिए, नौयत क्या होनी चाहिए, और शूज सेलेक करते हैं, उस पर क्या क्या चीज़ें हैं, जसको नोट करना है, सबसे पहली चीज़ जो आपने उसमें नोट करनी है, वो यह कि आप जस टाइम पे, शूज केरी करने के लिए जा रहे हैं, पूरा दिन हम क्या करते हैं? हम सबसे बड़ी मिस्टेक क्या करते हैं? हमारी मजबूरी भी है, यह जाहर है हमने अपनी सारी शॉपिंग शाम के टाइम पे रखी होती है हम कहते हैं सारे कामों से फारेग होंगे तो शाम को चलो आते जाते हम अपने शूज पकड़ लेंगे बेहतर यह होता है कि आप छुटी वाले दिन का यह प्लान रखो और कोशिश करो कि सुबा के टाइम पे आप शूज अपने जो है वो लेने के लिए जाओ उसकी खास रीजन क्या है उसकी खास रीजन यह है जनाब कि आपने सारा दिन की चलना फिरना थकन वो आपके पाओं पे आ जाती है नॉर्मली यह होता है रात के टाइम पे हमारे जो पाओं इतने डिस्टर्ब होता है कि जिस वकट आप वो कैरी करते हैं कोई भी ऐसी चीज तो बेटे क्या होता है आपने जैसे ही कैरी किया तो उस वकट तो आपको आपके पाओं बड़े फूले फूले होते हैं तो जब आप कोई चीज पकड़ के पहनते हैं तो आप अपने से बड़ा साइज ले रहे होते हैं क्योंकि जूते तो बाद में खुली जाते हैं पहनने के बाद अब जब आपने पहले ही इतने जादा बड़ा साइज ले लिया अगली बार जब आप पहनोगे ना तो क्या है कि आपने कोशिश करनी है सुबा के टाइम पे जब आपने इतना चला फिरा ना हो जब इतना काम ना किया उसकत आप जाकर अपना साइस सेट कर वा लेते हैं दूसरा एक तो यह टाइमिंग की बात हो गई मुझे लगता है आपनों को इस चीज का अंदाजा हो गया होगा कि पकड़े यह देखें अचाहे एक पाउं पहन कर देख लिया दूसरा नहीं पहना आपको पते इस नाच्रल हमारा एक पाउं बड़ा और एक पाउं थोड़ा सा चोटा होता है ठीक है यह पतला और मोटा होता है दोनों की जो size of width है उसमें थोड़ा सा difference होता है हम क्या करते ह है वह अगर हमें थोड़ा सा भी uncomfortable लगे तो हम करते हैं पहन पहन के खुल जाएगा कोई ऐसी बात नहीं है तो आप करते हैं तो आपने क्या किया आपने दूसरा पैड नहीं पहन कर देखा अब आपने पहन लिया आप uncomfortable एक तरफ से हुए दूसरी तरफ आप चल रहे हैं और दूसरा पिछले दिनों ECS और स्टाइलों की बहुत बड़ी मिस्टेक थी जिसके लिए मैंने उनको लेटर लिखा था उनके शूस में बहुत ज्यादा एक चीज जो डामेजिंग थी हील की साइट से जूता मूफ कर रहा था आप कोई भी साइज ले ले लें गॉट इट आ आप आए शोरूम और हम आपको बाकी के जूते जो हैं वो रिटर्न करते और उसके साथ हम आपको कुछ ओफर करना चाहेंगे तो मैंने उन्हें कहा था कि नहीं आप अपने इस चीज को ठीक करने क्योंके मेरे ख्याल में स्टाइलो और ECS more affordable brand in Pakistan for us more economical and affordable मतलब कर मैं देखू तो मैं कोई इतना highly earned नहीं करती तो मैं आगर जाओं तो मैं heels afford नहीं करूंगी मैं कलाइव afford नहीं करूंगी आपके बहुत बड़े बड़े यहाँ पर बोर्जन है बोर्जन तो मैं बिकुल afford नहीं करूंगी सो मैं क्या करती हूँ मैं देखती हूँ जाके मुझे हमेशा ECS और style economical लगता है metro के भी अच्छे होते बट यह दो जो है ना यह वड़े अच्छे होते तो यह शुकर है इस साल उनके shoes में issues नहीं आए उन्होंने इस चीज को बड़ा serious लिया और मुझे बड़ा serious reply किया मुझ साइस उसका equal है फिर उसको चल के देखें उनके वहाँ बड़े-बड़े floors होते है mirrors लगे होते हैं आगे पीछे से देखें तीसरा point is very important शीशा लगाने का मकसद यह होता है एक चीज होती है कि आपने अपने पाओं में पहने shoes और आपको पहने के बाद वह बहुत smart लग रहे से अब जूते की शेप देखो हम कितनी बारीकियों में जा रहे हैं कुछ लोगों की नोस भड़ी तकोनी होती है ठीक है आगे से pointed nose होती है अगर वह आगे से pointed जूते पहनते हैं तो क्या होता है कि आपकी pointed nose और pointed जूते equal हो जाते हैं balance हो जाते हैं तो आपने क्या करना है इस पहने में थोड़े से आगे से नोकीले से एक होते round में अगर आपका face shape round है आपका nose normal है तो फिर आपने normal ही जूते लेने same like that जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि जिन लोगों का तकोना nose होता है वह वी गले पहने तो वह balance कर जाता है आपका face shape यह छोटी-छोटी सी जो कैसे आई मेरा मैट्रेक जो है वह आर्ट्स में था और मेरा सब्जेक्ट था home economics home economics पे उन्होंने होता था ना आपको project में कोई किताब मिल जाती थी मुझे आज भी याद है हमें home economics college के project syllabus की book थी लबास तो वह book हमें उन्होंने project में लगा दी थी कि book आपने पढ़नी है और उसका review देना है तो वह book मैंने समझो गोल के पी ली थी मुझे आइडिया नहीं था कि future में मैं इस field में आ जाऊंगी मुझे उस वकत की tips अभी तक याद है कि अगर आपने कपड़े दोका डालने है तो कैसे डालने है आपने पनी रोप को कैसे साफ करना है डालते वे कैसे आपने उसको पानी ने चोड़ना है कैसे जटकना है कैसे डालने उसमें हर चीज थी अगर आप लोगों को कभी मौका मिले तो वो किताब जरूर पढ़ ले उससे क्या होगा कि आप एक अच्छी घरेलू खातून और प्रोफेशनल लाइफ गुजारने की बड़ी अच्छी टिप्स उसमें मिल जाती है कि अगर इफ यूर प्रोफेशनल वोमन तो कपड़ों को कीसे करना है यहां तक यह बता आया अगर आपके पास एक वाइट शेलवार है तो उसको चार ब्रेसेस के साथ कैसे कारी करेंगे कोई जिमेलिकल बशल शेप की बना ने शिर्ट कोई प्लैन बना लए दो प्लैन बना ले चले ऊएक सेंऻ कलर की वनी चाहिए एक different color की होनी चाहिए, एक geometrical होनी चाहिए और एक कोई print बना ले तो उन्होंने एक ही trouser का चार लबास बना दिये थे तो उस किताब में बहुत अच्छी चीज़े हैं मैं search करूंगी author का नाम क्या था मैं आप लोगों को वो किताब पढ़ने के लिए बताऊंगी must read that book अच्छे जनाब कैसा राया आज का session समझ में आया है कुछ कुछ उसमें add-on करवाना चाहें या कोई सवाल हो कोई related to कुछ भी हो height से related बेटे देखो यहाँ पे height की कहानी नहीं आएगी आपने पहनने हैं half inch या one inch की heel के साथ चूस पहनने क्योंकि आपकी back bone का सवाल है हमें मेरी एक sitting हुई थी एक नहीं काफी sitting हुई है doctor's के साथ उन्होंने का कि आप अपने lectures में जो है यह लोगों को कहती है कि जी वो palm shoes पहने तो मैं आप फ्लाइट पहनने का कि और उन्होंने का क्यों मैंने कि I feel very comfortable और उन्होंने मुझे से पूछा कि आपको back bone की pain होती है मैंने का वो तो मैं drive करती हूँ इस वज़े से बड़ी लंबी लंबी drive करती हूँ तो उन्होंने मुझे का कि नहीं आपको पते कि यहां पर आप mistake कर रही है आप बच्चियों को समझाएं कि आज कर यह spinal cord का issue बहुत ज़ादा हो गया है और यह इसलिए हो रहा है कि बच्चियां flat pumps पहनती है या बहुत high heels पहन लेती है दोनों काम नहीं करने आपकी जो height है ना उसके साथ confident रहो please कुछ नहीं रखावा height में width में professional ठीक है सेहत हजार नेमत है सेहत के पर focus रखना है यह तो हम हर वकत पढ़ते हैं कि सेहत तो नेमत है ना उस पर तो रखना ही है लेकिन अब जो चीज़ें आपको हम यह ने दे दिया है उसको हम बेहतर करने के लिए sometimes बहुत out of the way चले जाते हैं मेरा रंग काला है तो मैं क्या करूँ मैं 6-6 layers लगा लूँ foundation की कल को मेरे इस रंग में चमक भी नहीं रहेगी pimples वाला मू हो जाएगा तो क्या मैं अला का शुकर अदा करूंगी कि मैं थोई दे के लिए खुबसूरत लगती हूँ और बाद में मैं खुद कोई नहीं पहचान सकती बड़े मज़े का सुबह मैंने social media पे आज एक video clip देखा है कि लड़की bridal make-up उता रही और साथ रो रही है और नीचे लिखा वहा रहा है कि इतनी expensive ये उसने पैसे नहीं है गोल्ड की कीमत के पैसे दी है इसने पालर में और अब उसको make-up उतारना पढ़े तो इतना रो रही है कि मुझे make-up मैंने इतने पैसे लगा कर उतारना पढ़े तो बात ये कि अपने आपको इतना नहीं तबदील करना कि जब make-up होतारने तो खुद ही आप अपने आपको इना पहचान सके ठीक है इतना make-up होना चाहिए कि आप presentable लगे आपने make-up किया हुआ है कितना make-up किया हुआ है very natural very natural इतना होना चाहिए इतनी skin है आने वाला trend इस चीज़ का है बच्चों कि आपकी skin कितनी अच्छी है काली है गोरी है doesn't matter अगर आपकी skin के ओपर दाने नहीं है, dumps नहीं है scars नहीं है तो आपका रंग जैसा भी है ना clean skin है तो आप खुबसूरत है आप मुझे बताएं fashion models में पके रंग को क्यों ज़्यादा वो किया जाता है appreciate किया जाता है क्योंकि वो ज़्यादा फोटो जैनेक होती है उनकी फोटो ज़्यादा अच्छी आती है वो ज़्यादा attractive होती है तो इस चीज़ को समझने के कोशिश करो रंग में कुछ नहीं रखावा स्किन अच्छी होनी चाहिए पानी पीओ तली वी चीज़ें काम खाओ और देखो स्किन कितनी अच्छी हो जिए कर मेक अप ज़्यादा ना करो खुद की पेचान बनाओ पेचान थोबडे से नहीं होती सौरी इस्सा काल फाथ fatality कर रही हूं मैं छाली चेरे से पेचान नहीं होती आपके काम से पेचान होती नाम बनाना है ना चेरों से नाम नहीं बनते अगर चेरों से नाम बनते होते तो पाठ्वानियां देखो किस कदर खबसूरत होती है आज famous होती ही पाकिसान में, नहीं है ना, काम नहीं करती आप खूलें हमारी inspectors के naam देखें आप हमारी उनके देखें airline में काम करने वाली khuatateen के नाम देखें आप इन सब को आप क्या, वो बहुत कुपसूरत है काम से नाम बनाया उन्होंने अपना तो आप लोगोंने भी इसके ओपर फोकस रखना है मेकप के ओपर जादा फोकस नहीं रखना मेकप उतना ही हो देखो कितना अच्छा तुमने हलका सा लाइट सा वेरी प्रोफेशनल वेरी प्रिजेंटेबल तो सब बच्चियों का मेकप आज मुझे बहुत अच्छा लग रहे क्योंकि मुझे अब लग रहे कि आप लोगोंने लाज्ट टाइम की सेशन को सीरियस ली है तो जनाब यहां पर मेरा सेशन होता है खतम